गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बेटा इससे फ़र्स्ट वीडियो में हम Lesson-1 हाफ रीड कर चुके हैं, जिसमें हमने पढ़ा था दो जिन होते हैं अबू धाबी, वे किसी बहस बात पर बहस कर रहे होते हैं कि सबसे सुंदर कौन है। तो वे एक राजकुमार और एक राजकुमारी दोनों को एक जगह इकट्ठा कर देते हैं और वे दोनों एक दूसरे को अपनी रिंग देते हैं और उसके बाद जिन दोनों को अलग कर देते हैं। अब उससे आगे देखिए, जो राजकुमारी होती है शहरजादी, उसका एक चाइल्डहुड फ्रेंड होता है। वो कहता है कि वह उस प्रिंस को ढूंढ कर लेके आएगा। तो देखिए, Marjun set out that day. Marjun जो शहरजादी का चाइल्डहुड फ्रेंड है वो उस दिन निकलता है। And a great difficulty she reach the island of Kalidan, और वह बड़ी मुसीबतों के बाद कालीदन के आइलैंड पर पहुंचता है। सी आस्क द स्ट्रेंजर, वह स्ट्रेंजर से पूछता है, वेयर एम आई, मैं कहाँ हूँ। On the island of Kalidan, आप कालीदन के आइलैंड पर हैं। रिप्लाइड द स्ट्रेंजर, स्ट्रेंजर ने रिप्लाई दिया। हु आर यू, तुम कौन हो। आई एम ए डॉक्टर, मैं एक डॉक्टर हूँ। And famous in my own land, और अपनी भूमि पर बहुत प्रसिद्ध हूँ। I hear that the prince is seriously ill, मैंने सुना कि राजकुमार बहुत बीमार हैं। I had like to try and cure him, मैं उसे सही करना चाहता हूँ, चाहूँगा। The stranger took her in the palace, stranger उसे महल में लेकर गया। विदाउट सेइंग ए वर्ड, बिना कुछ एक भी शब्द कहे, Marjun showed him the ruby ring, Marjun ने उसे वो रूबी की रिंग दिखाई। Omar uttered a shriek and leapt to his feet, उसने खुशी की एक सांस ली और उसके पैरों से लिपट गया, मतलब खुशी से चीख मारी और उसके पैरों से लिपट गया। द ऑनलूकर स्टेयर्ड इन सरप्राइज, सभी देखने वाले हैरान हो गए। दिस इज़ द रिंग, यह वह रिंग है। I gave to the girl I want to marry, जिस लड़की से मैं शादी करना चाहता था, जिसको मैंने, उसको यह रिंग मैंने दी थी। द प्रिंस एक्सक्लेम जॉयफुली, राजकुमार ने खुशी से एक्सक्लेम किया। दैट यंग लेडी शहरजादी, वह युवा युवती शहरजादी है। She lives in far off China and is dying to see you again, और वह चाइना में बहुत दूर रहती है और वह तुम्हें देखने के लिए मरी जा रही है।
Marzoon told him instantly. मरजूम ने उसे उत्सुकता से बताया स्पष्ट। Omar was delighted. Omar खुश था। In finding the girl of his dreams, अपने सपन की लड़की को पाकर। He would be truly happy. वह बहुत खुश हुआ। He presented Marzoon with a jewelled sword. उसने एक आभूषणों से जड़ित तलवार एंड ए स्प्लेंडेड हॉर्स और एक शानदार घोड़ा as fast as the wind जो हवा से भी तेज़ गति से चलता था as a token of thanks धन्यवाद के रूप में उसे दिए। Omar and Scheherazade quickly asked the king permission to get married as soon as possible. Omar और शहरजादी ने जल्दी से राजा की परमिशन ली शादी करने के लिए जितना जल्दी संभव हो सके। Lilibeth said, well I had say they are the best looking couple in the world. Lilibeth ने कहा कि ये पृथ्वी पर या विश्व में सबसे सुंदर दिखने लगने वाले कपल हैं। Abu and Dhabi and I am certain their children will be even more handsome. और अबू धाबी ने कहा कि उनके बच्चे भी जो हैं वो बहुत ही सुंदर होंगे। And so the argument finally ended to everybody satisfaction. और अंत में यह बहस समाप्त हुई सभी की संतुष्टि के साथ। And the two genies hugged each other contentedly. और दोनों जीनियों ने एक दूसरे को खुशी खुशी गले लगाया। बेटा आज का आपका होमवर्क है, आपको फर्स्ट लेसन कंप्लीट रीड करना है। थैंक्स।